त्योहारों की सीजन में कर्मचारियों और किसानों के लिए अच्छी खबर आई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आज सुबह हुई कैबिनेट की बैठक में सभी केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों का महंगाई भत्ता चार फीसदी बढ़ाने को मंजूरी दे दी गई। बढ़ोतरी इस साल एक जुलाई से लागू होगी। इस फैसले से करीब 48 लाख कर्मचारियों और करीब 70 लाख पेंशनभोगियों को सीधा फायदा होगा। इससे इस वित्तीय वर्ष में सरकारी खजाने पर करीब तेरह हजार करोड़ रुपए का बोझ पड़ेगा। रेलवे के गैर राजपत्रित कर्मचारियों को भी 78 दिन के वेतन के बराबर बोनस देने का ऐलान किया गया है।
एक ऐसा निर्णय जो हमारे केंद्र के कर्मचारियों और पेंशनर्स के हित में लिया गया है कि केंद्र सरकारी के कर्मचारियों का देय डियरनेस अलाउंस और पेंशनर्स का देय डियरनेस रिलीफ में 1 जुलाई 2023 से 4 परसेंट की वृद्धि करने का निर्णय किया गया है।
जल्द ही गेहूं और दूसरी रबी फसलों की बुआई शुरू होगी और इसके पहले छह प्रमुख रबी फसलों के लिए एमएसपी का भी ऐलान कर दिया गया। इन फसलों की खरीद अगले साल अप्रैल मई में शुरू होगी। इसे विधानसभा चुनाव के नजरिए से भी अहम माना जा सकता है, क्योंकि गेहूं के उत्पादन के मामले में मध्य प्रदेश देश का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है।
पिछले वर्ष की तुलना में ये MSP ज़्यादा है और तिलहन और सरसों में जो MSP है उसको दो सौ रुपये प्रति क्विंटल की वृद्धि की गई है। मसूर के लिए 425 रुपये की प्रति क्विंटल वृद्धि की गई है। गेहूं के लिए 150 रुपये प्रति क्विंटल की वृद्धि की गई है और बार्ले के लिए 115 रुपये प्रति क्विंटल वृद्धि की है। चने के लिए 105 रुपये प्रति क्विंटल वृद्धि की है और सैफ्लावर के लिए भी 150 रुपये प्रति क्विंटल वृद्धि की है।
कैबिनेट ने लद्दाख से लेकर हरियाणा के कैथल तक ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर को भी मंजूरी दी है। सात वर्षों में तैयार होने वाले इस प्रोजेक्ट का मकसद लद्दाख के तेरह गीगावाट के रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट से पैदा होने वाली पांच गीगावाट बिजली को कैथल में राष्ट्रीय ग्रिड से जोड़ना है। ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर पर लगभग बीस हजार करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। नई दिल्ली से Prashant, NDTV India.